So once again welcome to my channel और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि bengal का football इतना बेटर क्यों है बाकी स्टेट के मुकाबले और वहाँ पे football कैसे स्टार्ट हुआ और इस लेवल तक कैसे पहुँचा। तो इस बारे में आज पूरी वीडियो है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा।
तो नागेंद्र प्रसाद सर्वाधिकारी जो है उनको Indian football का फादर कहा जाता है। तो उन्होंने इस गेम को भारत में इंट्रोड्यूस किया था। तो कैसे किया था हम उसके बारे में जानते हैं। तो 1877 की बात है, वो शाम के समय अपने पेरेंट्स के साथ कहीं जा रहे होंगे, तो उस टाइम ब्रिटिश लोग football खेला करते थे, तो उनको ये बड़ा पसंद आया। तो उन्होंने रुक कर देखा कि क्या खेल है। फिर नेक्स्ट डे जब अपने स्कूल गए तो स्कूल में अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ उन्होंने सेम यही गेम खेलने की कोशिश की। तो वहाँ पर ब्रिटिश टीचर्स हुआ करते थे, तो उन्होंने कहा कि इस गेम को और खेलें और लोगों को सिखाएं इस बारे में। तो उन्होंने सर्वाधिकारी जी जो थे उनको थोड़ा सा इनकरेज किया। तो जो सर्वाधिकारी जी थे उन्होंने द बॉयज़ क्लब बनाया एक। तो ये भारत में पहला इनिशिएटिव था कोई स्पोर्ट्स के लिए, football के लिए मेनली। तो ये पहला एक इंस्टीट्यूट बनाया उन्होंने, द बॉयज़ क्लब। और 1880 का जो टाइम था उसमें उन्होंने काफ़ी और क्लब भी बनाए। तो उनमें वेलिंगटन क्लब भी था एक, जो उन्होंने बाद में बनाया। लेकिन ये जो क्लब था ये ज़्यादा चला नहीं, इसको बंद करना पड़ा, क्योंकि क्या हुआ कि वहाँ पर एक इनके साथ ही एक इनके टीममेट थे, वो थोड़ी छोटी जाति के थे, इनके टीम में बाकी लोग बड़ी जाति के थे, तो वो अपोज में थे कि हम छोटी जाति वाले के साथ नहीं खेलेंगे। तो उस टाइम इस कारण से वो क्लब को बंद करना पड़ा। फिर अठारह सौ चौरासी का जो टाइम था वहाँ पर वेलिंगटन क्लब जो था वो टोटली बंद हो गया। फिर इस टाइम पे उनके पास 500 मेंबर्स से 500 से ज़्यादा मेंबर्स थे। तो 500 मेंबर्स के साथ नागेंद्र प्रसाद जी ने मिलकर एक क्लब बनाया जिसका नाम था सोआ बाजार। उस टाइम का ये टॉप स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट था इंडिया में। फिर उसके बाद 1889 में बनाया गया जो भारत का सबसे बड़ा क्लब माना जाता है वो है mohanbagan. तो वहाँ की तीन ऐसी बड़ी पैसे वाली फैमिलीज थी bengal में, उन्होंने मिलके इस क्लब को बनाया जो कि अब atkmohanbagan बन चुका है। लेकिन अगर आप देखें कि mohanbagan क्या पहले बना, तो mohanbagan से पहले भी क्लब्स बन चुके थे, लेकिन क्या mohanbagan बहुत फेमस क्लब बना, इसलिए mohanbagan को सबसे ओल्डेस्ट क्लब ऑफ इंडिया में गिना जाता है। तो वैसे ही अठारह सौ सत्तासी में, मतलब mohanbagan से बनने से पहले, एक जुबली क्लब भी बनाया गया था जो ऑफिशियली 1891 में मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब बना। और फिर अठारह सौ तिरानवे में जो है वो Indian football एसोसिएशन बनाया गया नागेंद्र प्रसाद जी के द्वारा और कुछ ब्रिटिश ऑफिसर्स से उनके साथ मिलकर। फिर उन्होंने एक क्या, फिर एक ऑफिशियल बॉडी बन गई। तो बॉडी बनने के बाद उन्होंने टूर्नामेंट्स, उन्होंने टूर्नामेंट करवाना शुरू किए।
फिर 1898 में 1898 में मतलब काफ़ी सालों बाद उन्होंने cfl शुरू किया, जिसको हम calcuttafootballleague बोलते हैं। तो जो कि एशिया में पहली football लीग थी उस टाइम पे, मतलब पूरे एशिया में कहीं पे लीग नहीं होती थी, तो वो पहली football लीग थी cfl 1898 में लॉन्च हुई थी। इसमें दो डिवीज़न थे, फर्स्ट डिवीज़न, सेकंड डिवीज़न। फिर 1937 तक, मतलब 1937 तक ये इंडिया की नेशनल लीग थी, क्योंकि 1937 में AIFF का गठन किया गया था। 1914 तक जो cfl था उसमें केवल ब्रिटिश टीमें खेला करती थी, उसके अलावा कोई भी इंडियन टीम उसमें अलाउ नहीं थी। तो 1914 से इसमें mohanbagan और एक आर्यन क्लब नाम का क्लब है जो calcuttafootballleague खेलता है अभी भी, तो 1914 में इन दो क्लब्स को सेकंड डिवीज़न में एंट्री दी गई। और उन्नीस सौ तिरानवे में, मतलब काफ़ी सालों बाद, cfl की वुमेंस लीग भी शुरू की गई, जो कि अभी तो काफ़ी ठीक ठाक है वहाँ पर। इस तरह से जो cfl है वो चलता गया और बाद में अभी एक ऐसा मॉडिफिकेशन इसमें हो चुका है। तो cfl में सात डिवीज़न है, जिसमें लास्ट के जो दो डिवीज़न है वो यूथ डिवीज़न माने जाते हैं। और cfl में 160 से ज़्यादा रजिस्टर्ड क्लब खेलते हैं। और इसकी जो प्राइज़ मनी है, इसकी प्राइज़ मनी आप देख सकते हैं, इसकी जो प्राइज़ मनी है ये काफ़ी ठीक है, लेकिन इसमें जो इन्वेस्टमेंट की जाती है मेरे ख्याल से उससे भी ज़्यादा है। तो आप ये प्राइज़ मनी को देख सकते हैं कि कितना इसमें प्राइज़ मनी मिलता है। और 2005 के पहले इसका कोई टेलीविज़न पे टेलीकास्ट नहीं होता था, तो 2005 से इसका लाइव टेलीकास्ट किया जाता है, जो आप देख सकते हैं यहाँ डिटेल्स में कि 2005 से कौन-कौन सी टीवी कंपनीज जो थी वो इनका ब्रॉडकास्टिंग करती है। सबसे सक्सेसफुल क्लब इसमें है कोई bengal का तो वो eastbengal को माना जाता है। वो calcuttafootballleague को 39 टाइम्स जीत चुका है, जो कि बहुत बड़ा आंकड़ा है। आप westbengal की टीम भी देखें अगर नेशनल लेवल पर, तो बाद में संतोष ट्रॉफी जो स्टार्ट हुई थी, तो संतोष ट्रॉफी में westbengal की जो टीम है वो 32 टाइम्स चैंपियन बन चुकी है और 13 बार रनर अप बन चुकी है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारत की सबसे सक्सेसफुल football अगर कहीं का है भारत में तो वो bengal का football माना जाता है। तो ये क्यों बन हुआ इतना सक्सेसफुल, इसके पीछे आप ये वजह देख सकते हैं कि वहाँ पर मतलब वहाँ 1800 के दशक से वहाँ पर football है। वहाँ पर ब्रिटिश रेजिमेंट जो थे उन्होंने football को काफ़ी काफ़ी वहाँ पर प्रमोट किया। वहाँ पे काफ़ी अच्छा डेवलपमेंट है। वहाँ पर आप देख सकते हैं सात डिवीज़न है, सात डिवीज़न, कई स्टेटों में एक डिवीज़न भी नहीं है। वहाँ पर सात डिवीज़न है, इतना अच्छा स्ट्रक्चर है, वहाँ की IFA बहुत अच्छी है। तो इस वजह से वहाँ की football बहुत ज़्यादा अच्छी है। और अभी भी वहाँ के जो प्लेयर्स हैं, इंडिया टीम में भी देखें तो काफ़ी प्लेयर्स है, isl में आप देखें तो bengal के काफ़ी प्लेयर्स हैं, ileague में देखें तो उनके बहुत ज़्यादा प्लेयर्स हैं। तो इसलिए वहाँ के प्लेयर्स अभी भी मतलब कंसिस्टेंटली वहाँ के प्लेयर अभी भी टॉप डिवीज़न में खेल रहे हैं। तो बाकी स्टेट क्या कर सकते हैं कि वहाँ से इस चीज़ को सीख सकते हैं कि हम किस तरह से अपना स्ट्रक्चर बनाएं और football को डेवलप करें। तो वहाँ का जो football बड़ा है वो इस कारण से बड़ा है, तो आप इस चीज़ को समझ सकते हैं।
सो, इस तरह से bengal का football इस लेवल तक पहुंचा। तो I hope कि आपको इस बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी कि bengal का football इतना अच्छा क्यों है और इतना इम्प्रूव क्यों कर रहा है bengal. So for more upcoming videos you can subscribe to my channel and thank you for watching the video.